हेलो नमस्ते, कैसे आप लोग? मेरा नाम है Saurabh Rai और आप देख रहे हैं मेरे व्लॉग्स। मैं रहता हूँ Perth वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में। आज की तारीख है सत्रह जनवरी 2022, सुबह के अराउंड साढ़े आठ का वक्त हो रहा है और ये आखिरी दिन है, कल मैं जा रहा हूँ काम पे, तो इसलिए मैं सोचा कि एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाते हैं जहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे Perth के Suburbs के बारे में। तो चलिए आज के बाद वीडियो चालू करते हैं। ओके, तो ये जो वीडियो है, ये जो कंपैरिजन या एनालिसिस वीडियो है, इसको हम लोग दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। फर्स्ट पार्ट में हम लोग जनरल सेंस में एनालाइज करेंगे, जस्ट क्राइम रेट और सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से को मद्देनज़र रखते हुए कि जनरली कौन से Suburbs हैं जो सेफ़ हैं रहने के लिए, जो अच्छे हैं फैमिलीज़ के लिए रहने के लिए। और जो second part of the video होगा वो मोर ऑफ हम लोग टाइप के लोग लोग हैं, जो देसी लोग होते हैं, हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, श्रीलंका एक्सेट्रा। तो इन लोग को, इन लोग के लिए, हम लोग टाइप के लोग के लिए कौन से Suburbs फेमस हैं हम लोग की कम्युनिटी में। तो फर्स्ट पार्ट वीडियो अभी चालू करते हैं। आ, तो ये लिस्ट में जो सबसे पहला सबब आता है उसका नाम है चर्च लैंड। इस सबब में आठ प्लेग्राउंड है, आ, बहुत ही अमेजिंग पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, बीचेस के बहुत पास है ये। आ, चार स्कूल हैं इस सबब में और E C U Edith Cowan University भी इसी सबब में है। तो आ, बहुत बहुत ही फेमस है। इसका जो क्राइम रेट है below 2.5 crimes reported per 100 people living there, तो बहुत ही लो क्राइम रेट है इस एरिया का। ओके, तो इसके बाद जो सबब आता है उसका नाम है डेलकित। ये सबब फेमस है इसके बड़े बड़े मैंशंस के लिए, बड़े बड़े बंगले के लिए, बंगलोज के लिए सॉरी। ये बिल्कुल स्वान रिवर पे है, तो जो मोस्ट ऑफ the houses हैं उन लोग को व्यू मिलता है स्वान रिवर का, और काफ़ी सारी स्पोर्ट्स एंड रिक्रिएशनल फैसिलिटीज़ हैं यहाँ पे। Again quite famous amongst families और यंग फैमिलीज़। इसके बाद जो सबब आता है जो तीसरा है लिस्ट में, बाय the way ये जो तीन Suburbs मैं अभी गिना रहा हूँ, ये तीनों के crime rate within below 2.5 crimes reported per 100 people living है, तो काफ़ी सेफ Suburbs है। तो तीसरा सबब है इस लिस्ट में, उसका नाम है सॉल्टर पॉइंट। बहुत ही शांत सबब है, बहुत ही क्लीन सबब है, और अगर आप अपने शॉपिंग में हैं और बुटीक शॉप्स पसंद करते हैं तो ये सबब आपके लिए होगा। यहाँ पे है लगून कंजर्वेशन एरिया जो बहुत ही बहुत ही फेमस है, just to go out for a walk and yeah for relaxation. तो nice and quiet suburb, Salter Point.
ओके, तो पार्ट ए में जहाँ पे हम लोग ने तीन सबब के बारे में डिस्कस किया, तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं कि Perth कहाँ पे है विद रिस्पेक्ट टू ऑस्ट्रेलिया या ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट में। um, तो बिल्कुल वेस्ट कोस्ट में uh, ये रहा Perth, the most isolated city. तो Perth uh, ये जो रिवर है ये सिटी ऑफ स्वान रिवर बोलते हैं इसको, और सॉरी स्वान रिवर बोलते हैं। तो uh, इसके uh, मदद से या इसके रेफरेंस पॉइंट से डिवाइड किया जाता है। तो सारे सबब जो इसके नॉर्थ में आते हैं तो इसको N O R north of river suburbs बोलते हैं, और सारे Suburbs जो इस रिवर के साउथ में पड़ते हैं उसको S O R south of river term दिया जाता है। तो यहाँ पे चर्चलैंड तो हम लोग ने डिस्कस किया था, ये कहाँ पे है, तो ये Perth सिटी है बिल्कुल बीचों बीच, और ये रहा चर्चलैंड। तो आप देख सकते हैं काफ़ी सीनिक है, यहाँ पे लेक है, प्राइमरी स्कूल है, और इसके बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, बस ये लोकेशन अभी हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। इसके अलावा आता है डेलकीथ, तो ये कहाँ पे है विथ रिस्पेक्ट टू Perth. तो थोड़ा और जूम आउट करके ये बिल्कुल उसके साउथ में पड़ता है। तो अगर मैं जूम आउट करूँगा तो ये था Perth, ये रहा Perth सिटी, और इसके साउथ में ये आता है डेलकीथ। तो ये काफ़ी काफ़ी फेमस और प्राइम लोकेशन है रहने के लिए। और फिर हम लोग डिस्कस करते हैं सॉल्टर पॉइंट। सॉल्टर पॉइंट ये भी साउथ ऑफ Perth सिटी में है, और ये ब्रिज क्रॉस क्रॉस करके जाते हैं फ्रीमेंटल और ये सब जगह। तो जैसे मैं बताया था यहाँ पे स्पोर्ट्स एंड रिक्रिएशनल की काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ है, तो आप मैप में भी देख सकते हैं। ये सारे यहाँ पे हॉकी फील्ड है, ये कॉलेज है, ये यहाँ पे एक ओवल है जहाँ पे क्रिकेट खेल सकते हैं, फुटी का मैदान है, और बिल्कुल नदी के बिल्कुल बीच, नदी नदी के बिल्कुल बाजू में है। तो ये रहा पार्ट ए का डिस्कशन। ओके, तो ये था first part of the video जहाँ पे हम लोग बस जनरल जनरल एनालिसिस किया है। अभी हम लोग second part of the video discuss करते हैं जो मोर फोकस्ड है देसी लोग के लिए, हम लोग टाइप के लोग के लिए। ओके, तो पार्ट बी में हम लोग सबसे पहले डिस्कस करेंगे Bennett Spring and surrounding areas. तो सराउंडिंग एरियाज में आता है बीचबरो, डेटन, कैवरशैम, ब्रैबम, ये पूरा इलाका। ये ईस्ट ऑफ Perth में आता है। ये 20 मिनट्स टू द सिटी है बाय कार। पब्लिक ट्रांसपोर्ट यहाँ पे काफ़ी अच्छे हैं ऑलरेडी, बट और अच्छे होने वाले हैं क्योंकि यहाँ पे मेट्रो नेट आनी है, आने वाली है। तो मेरे ख्याल से अगले साल तक मेट्रो नेट आ जाएगी जो कनेक्टिविटी और अच्छा कर देगी। ये क्यों फेमस है इंडियन कम्युनिटी के बीच में? क्योंकि यहाँ पे है स्वामी नारायण टेम्पल जो गुजराती कम्युनिटी में काफ़ी रिनाउंड है। सिख गुरुद्वारा है यहाँ पे, बिल्कुल दोनों दोनों गुरुद्वारा एंड टेम्पल एक ही रोड पे हैं। तो पंजाबी कम्युनिटी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है यहाँ पे। यहाँ पे है कम्बोडियन टेम्पल जो बुद्धिस्ट टीचिंग पे बेस्ड है।
और इसके अलावा यहाँ पे है अल तवीद, होपफुली मैं प्रोनाउंस ठीक से कर रहा हूँ, Al Tawheed Islamic Association of W A का मॉस्क। तो जो मुस्लिम कम्युनिटी है वो भी काफ़ी प्रेवलेंट है यहाँ पे। इसके अलावा काफ़ी पब्लिक पब्लिक और प्राइवेट स्कूल्स हैं यहाँ पे। सारे जो मैंने सराउंडिंग Suburbs बोले, सारे सराउंडिंग Suburbs में उन लोग के इंडिविजुअल पब्लिक स्कूल्स हैं और सारे के सारे काफ़ी अच्छे हैं। और प्राइवेट स्कूल्स भी हैं, अगर आप लोग को प्राइवेट स्कूल प्रेफर करते हैं तो। ये काफ़ी फेमस है यंग फैमिली के बीच में, जैसे हम लोग भी हैं यंग फैमिली। बहुत सारे पार्क्स हैं यहाँ पे। फॉर एग्जांपल एक पार्क में मैं यहीं पे आया हूँ जो घर के बाजू में है, और काफ़ी सारे पार्क्स हैं जहाँ पे शाम में वीकेंड्स में फूड ट्रक्स लगते हैं। तो जैसे हिंदुस्तान की याद आती है ठेले पे और फास्ट फूड में, तो सिमिलर यहाँ पे भी काफ़ी काफ़ी सारे पार्क्स हैं जहाँ पे ये लगते हैं। तो Bennett Spring and surrounding areas number one. Okay, तो इसके बाद हम लोग जो सबब के बाद बारे में बात करने वाले हैं उसका नाम है कैनिंग वेल। तो ये Perth के साउथ में है। अराउंड आधा घंटा चालीस मिनट लगता है by car to go to Perth CBD. यहाँ पे है Perth Hindu temple. Number two Sikh associa Sikh association of W A का गुरुद्वारा है यहाँ पे। तमिल कैथोलिक कम्युनिटी का एक चर्च है। कैनिंग वेल मुसाला कम्युनिटी सेंटर का एक मॉस्क है या प्रेइंग एरिया है। एक सबब की जो की जो कनेक्टिविटी है वाया पब्लिक ट्रांसपोर्ट, ये कोई बहुत ख़ास नहीं है। तो अगर आप यहाँ पे रह रहे हैं तो मेक श्योर कि आपके पास गाड़ी हो, बहुत ही ईजी हो जाएगा। है कनेक्टिविटी, बसेस चलती हैं बस स्टिल, बट यहाँ के एक एडवांटेज ये है कि यहाँ का स्कूल बहुत अच्छा है। तो कैनिंग वेल, और ये बस हिंदुस्तानी या देसी कम्युनिटी में ही फेमस नहीं है, यहाँ पे एशियन कम्युनिटी भी बहुत स्ट्रॉन्ग है। ओके, तो एक में से मिस्टेक हो गई थी, हम लोग वापस डिस्कस करेंगे विलेटन सबब के बारे में। तो यह ये सबब इसलिए फेमस है क्योंकि यहाँ पे है Indian Society of Western Australia का जो कम्युनिटी सेंटर है। तो बहुत सारे इंडियन शॉप्स हैं यहाँ पे, बहुत सारे रेस्टोरेंट्स हैं। हम लोग खुद भी वहाँ पे काफ़ी बार काफ़ी बार जाते हैं क्योंकि वहाँ पे बहुत अच्छे साउथ इंडियन रेस्टोरेंट्स हैं और फास्ट फूड रेस्टोरेंट्स हैं। और अराउंड बीस मिनट पच्चीस मिनट लगता है सिटी से, सिटी के साउथ में पड़ता है और ये भी काफ़ी फेमस है इंडियन कम्युनिटी में। ओके, तो अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं पार्ट बी इस वीडियो का, जहाँ पे जो मोर फोकस था देसी लोगों के लिए। तो सबसे पहला जो सबब हम लोगों ने डिस्कस किया था वो है बेनेट स्प्रिंग। तो ये है Perth सिटी और बेनेट स्प्रिंग का इलाका यहाँ पड़ता है। जो सराउंडिंग Suburbs मैंने दिए थे वो थे ब्रेबम, डेटन, कैवशैम, ये वाला इलाका। तो यहाँ पे है गुरुद्वारा स्वामीनारायण टेम्पल, और ये सब। तो ये काफ़ी काफ़ी पॉपुलर है इंडियन कम्युनिटी में। वापस आते हैं Perth में, जस्ट फॉर रेफरेंस पॉइंट। तो सेकेंड एरिया हम लोग ने डिस्कस किया था वो था कैनिंग वेल। तो ये पड़ता है साउथ Perth सिटी के ये वाला इलाका। यहाँ पे जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे Perth हिंदू टेम्पल था और बाकी जो सारे डिस्कशन हो गए ऑलरेडी। ये बस मैं लोकेशन के लिए वीडियो निकाल रहा हूँ तो मैं वापस रिपीट नहीं करूँगा जो मैंने ऑलरेडी Information दे दी है। और जो थर्ड इलाका था वो था विलेटन, तो ये भी बिल्कुल कैनिंग वेल के पास ही है और यहाँ पे है Indian society of Western Australia. तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग है इंडियन होल्ड यहाँ पे। और ये देख सकते हैं ये है Murdoch University, Fiona Stanley Hospital, काफ़ी काफ़ी क्लोज है uh, uh, ये सारे फैसिलिटीज़ के। तो uh, ये रहा part B which was more about Indian और desi community, sorry not just Indian, South East Asian I should say. तो इंडियन, पाकिस्तानी, बांग्लादेश, श्रीलंकन, नेपालीज और बाकी जो सराउंडिंग एरिया है। तो चलिए फिर आज के इतने रखते हैं। इस जो इन्फॉर्मेटिव वीडियोस होती हैं इसमें मैं ज़्यादा ज्ञान पेलता नहीं हूँ। तो अगर वीडियो पसंद आया तो कर दीजिए लाइक, अगर बहुत पसंद आया तो कर दीजिए शेयर एंड सब्सक्राइब। और लाइक I said मैं कल जा रहा हूँ काम पे, तो ये एडिट करके आज शाम में डाल दूँगा। और आप लोग से फिर मुलाकात मुलाकात होती है अगले हफ्ते जब मैं काम से वापस आता हूँ। तो till then take care, good bye.